नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बिहार में कनकनी लगातार बढ़ती जा रही है, ऐसे में लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन इस सबके बीच अगर हम बात करें तो मौसम विभाग ने आज और कल के लिए कोल्ड-डे अलर्ट जारी किया है। जहां जहां एक तरफ शीतलहर का कहर बिहार में देखने को मिल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ आज और कल के लिए कोल्ड-डे अलर्ट भी मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है। ऐसे में लगातार जहां एक तरफ कनकनी बढ़ती जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ दिन के समय कोहरा और धुंध की वजह से विजिबिलिटी भी काफ़ी कम हो गई है और यही वजह है कि कई तरह की दिक्कतों का सामना आम लोगों को करना पड़ रहा है। ऐसे में आज और कल के लिए एक बार फिर से मौसम विभाग ने कोल्ड-डे अलर्ट जारी किया है और इसके साथ ही क्या कुछ चेतावनी मौसम विभाग की तरफ से जारी की गई है, किन-किन जिलों के लिए क्या-क्या अलर्ट की बात मौसम विभाग ने कही है, ये पूरी डिटेल्स आपको देते हैं और साथ ही किस जिले में पारा कितना नीचे गया ये भी आपको बताएंगे। बता दें कि प्रदेश में कड़ाके की ठंड जारी है। अगले दो दिनों तक स्थिति में सुधार होने की उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग ने राज्य भर में सात जनवरी तक कोल्ड-डे अलर्ट जारी किया है। इस दौरान न केवल अधिकतम बल्कि न्यूनतम तापमान भी सामान्य से काफी नीचे रहने के आसार है। पटना का न्यूनतम तापमान गिरकर नौ दशमलव दो डिग्री पर आ गया है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटों के दौरान प्रदेश का मौसम शुष्क बने रहने के साथ पछुआ हवा का प्रभाव जारी रहेगा। इससे अधिकतम तापमान में लगातार गिरावट जारी है। बुधवार को पटना और गया में घना कोहरा रहा और विजिबिलिटी मात्र पचास मीटर रही। पटना का अधिकतम तापमान सामान्य से छह डिग्री नीचे रहा। वहीं मंगलवार की तुलना में तीन डिग्री कम यानी कि पंद्रह दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। न्यूनतम तापमान सामान्य से एक डिग्री कम नौ दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं सात दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस के साथ समस्तीपुर जिले का पूसा प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान रहा। प्रदेश का न्यूनतम तापमान नौ से दस तो अधिकतम सोलह से अठारह डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया है। बुधवार को कोल्ड-डे जैसी स्थिति बनी हुई है। दिन भर ठंड के कारण लोग घरों में दुबके रहे। और ऐसे में एक बार फिर से मौसम विभाग ने आज और कल के लिए कोल्ड-डे अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें कि लगातार मौसम की तरफ से जो बदलाव देखने को मिल रहा है उसकी वजह से मौसम विभाग पहले से ही अलर्ट है और यही वजह है कि हर दिन का जो अपडेट है वो लेकर हम आपके सामने हाजिर होते हैं ताकि आपको भी ये पता चल सके कि कितनी ज़्यादा ठंड बिहार में बढ़ने वाली है। ऐसे में जहां एक तरफ कोल्ड-डे अलर्ट जारी किया गया है तो वहीं दूसरी तरफ लोगों को चेतावनी भी दी गई है कि आप इस बिगड़ते हुए मौसम में खुद का ख्याल रखें और घर से बाहर तभी निकले जब कोई खास वजह हो। लेकिन इसके साथ ही आपको बता दें कि जिस तरह से बिहार में ठंड लगातार बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से लोग अपने घरों में दुबकने को मजबूर है। ऐसे में एक बार फिर से कोल्ड-डे अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है और बेहद ज़रूरी है कि इस बिगड़ते हुए मौसम में हम खुद का ख्याल रखें और खुद को सुरक्षित रखें। फिलहाल के लिए इतना ही। ज़्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।